Hello friends, welcome to my channel vijaysamarpit kvian English with Soni sir. आज का हमारा टॉपिक है अ ट्रूली ब्यूटीफुल माइंड, एक वास्तविक सुंदर दिमाग। दोस्तों, ये कहानी है सदी के महानायक, महान वैज्ञानिक, the genius scientist Albert Einstein की। ध्यान से देखिएगा, बड़ी प्रेरणादायक है। Before you read section, who do you think of when you hear the word genius? जब आप इस वर्ड जीनियस को सुनते हैं तो आप किसके बारे में सोचते हैं? थिंक के बाद preposition of. Who is a genius? एक जीनियस कौन है? What qualities do you think a genius has? आपकी नज़रों में क्या क्वालिटी है जो एक जीनियस, एक विद्वान के पास होती है? अत्यंत प्रतिभाशाली। This is the activity for you. आप ऐसी कई क्वालिटीज को नोट डाउन करिए जो एक जीनियस के पास होती है। वह हाजिर जवाबी होता है, ओरेटर होता है, एक उसके साथ स्किल होती है, कंसंट्रेशन होता है, आईक्यू लेवल तेज होता है, वगैरह वगैरह। Now we shall now read about a young German civil servant. German का एक young civil servant who took the world by storm about a hundred years ago. दोस्तों, यहाँ टुक बाय टेक बाय की पास्ट फॉर्म है, जिसका मीनिंग है कि जिसने मान लिया था, जान लिया था कि संसार एक तूफान पे खड़ा है, लगभग सौ साल पहले। In the summer of 1905, the 26-year-old published in quick succession four groundbreaking papers about light. 1905 में 26 साल पुराने पब्लिश हुए एक क्विक सक्सेशन में फोर ग्राउंड ब्रेकिंग पेपर्स, चार ऐसे पेपर्स जो ग्राउंड ब्रेकिंग हैं, जो कि रिकॉर्ड तोड़ते हैं और ये उत्तराधिकार के तौर पे पीछे सक्सेशन में। अबाउट लाइट, किसके बारे में? लाइट के बारे में। द मोशन ऑफ पार्टिकल्स, जो पार्टिकल्स होते हैं किसी भी चीज़ के टुकड़े, अवयव, छोटे-छोटे अव, जो अवयव होते हैं उनके मोशन के बारे में। The electrodynamics of moving bodies and energy, electrodynamics of moving bodies and energy, जो चलती हुई ऑब्जेक्ट्स है उनकी विद्युतीय ऊर्जा और ऊर्जा के बारे में। His work took up only a few pages in scientific journals. Scientific journal में उसके पेपर, उसका जो काम था वो केवल कुछ पेजेस में है। But changed forever our understanding of space, परंतु हमारी अंतरिक्ष के बारे में जो अंडरस्टैंडिंग है वो इस छोटे से छोटे वर्क में पूरी चेंज हो जाती है। चेंज कर दी इसने। Space, time and the entire cosmos, space के बारे में, टाइम के बारे में और पूरे ब्रह्मांड के बारे में। And transformed the name Einstein into a synonym for genius. और आइंस्टीन जीनियस नाम का एक पर्यायवाची, एक सिनोनिम बन गया। ये ट्रांसफॉर्मेशन उसके वर्क का था। Whenever we hear the word genius, the picture of Albert Einstein comes in our mind. Genius, a person with uncommon intellectual powers. 50 years after his death, Albert Einstein's genius still reigns. उसकी मौत के 50 साल बाद भी आज भी अल्बर्ट आइंस्टीन की जीनियसनेस, उसकी विद्वता राज करती है साइंस के फील्ड में, not only in the field of science but also in the field of humanities. आगे देखिए दोस्तों, Albert Einstein was born on 14 March 1879, the date to be noted down by you, in the German city of Ulm, German की Ulm city में. Without any indication that he was destined for greatness, ऐसा कोई लक्षण नहीं था कि वो डेस्टाइंड, जो कि जिसको भाग्य के द्वारा यह बताया गया है और जिसके, जिसका भाग्य ही यह लिखा गया है, काय के लिए, फॉर ग्रेटनेस, महानता के लिए, ऐसा कोई इंडिकेशन, ऐसा कोई लक्षण नहीं था। On the contrary his mother thought Albert was a freak, जबकि इसके विपरीत कॉन्ट्रेरी उसकी मदर सोचती थी कि अल्बर्ट एक फ्रीक है। F R E A K, freak means सनकी, odd, something that is uncommon. To her his head seemed much too large. उसका सिर दोस्तों, आइंस्टीन का सिर बहुत बड़ा था और बहुत बड़ा सिर होने के कारण ही मदर को लगता था कि यह थोड़ा ऑड है। At the age of two and half Einstein still wasn't talking. ढाई साल का हो गया तब तक आइंस्टीन बात नहीं कर रहा था बिल्कुल। हमारे यहाँ ऐसी बात हो जाए और साल भर तक कोई बच्चा ना बोल पाए तो हमें भी चिंता हो जाती है कि आखिर बात क्या है, बोल क्यों नहीं रहा है। When he finally did learn to speak, जब वो वास्तव में बोलना सीखता है, डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म आई है, जोड़ देने वाला सेंटेंस है। ही अटर्ड एवरीथिंग ट्वाइस, वो हर चीज़ को दो बार बोलता था। Einstein did not know what to do with other children, दूसरे बच्चों के साथ क्या किया जाए वो नहीं जानता था। And his playmates called him brother boring, और उसके दोस्त उसे पुकारते थे ब्रदर बोरिंग के नाम से। दोस्तों, So the youngster played by himself, इसलिए ये खुद के साथ ही खेलता था, क्योंकि दोस्त इसे बोरिंग ब्रदर कह रहे हैं, जो उबा देने वाला भाई है, इसलिए यह खुद ही अपने से खेलता था। देखिए आगे, प्राचीन गणित के इतिहासकार Otto Neugebauer told a story about the boy Einstein that he characterizes as a legend, कि वह ऐसे लक्षण, ऐसी चारित्रिक विशेषताएं उसमें थी जैसे एक लीजेंड हो, यानी कि एक इसकी स्टोरियां ऐसे सुनाते हैं जैसे दंत कथा हो। Legend means a story handed from one generation to another, but that seems fairly authentic. परंतु फिर भी जैसे कोई लोकप्रिय दंत कथा सुनाई जाती है ऐसे सुनाते हैं, लेकिन फिर भी वो प्रतीत होती है बहुत ज़्यादा विश्वसनीय, authentic. As he was a late talker, क्योंकि वो देरी से बोलने वाला व्यक्ति था। His parents were worried, उसके माता पिता चिंतित थे। At last at the supper table one night, रात्रि का भोजन, रात्रि के भोजन की एक रात को उस टेबल पर, he broke his silence to say, उसने अपनी चुप्पी तोड़ी और पहला जो बोला, the soup is too hot, कि सूप बहुत गर्म है। Greatly relieved, his parents asked why he had never said a word before. बहुत ज़्यादा जो आश्वस्त हुए, जिनको आराम मिला, रिलीव की कंडीशन आई, वो पेरेंट्स उसको पूछते हैं कि पहले क्यों नहीं बोले। Had never said, past perfect tense. Albert replied, because up to now everything was in order, क्योंकि अब तक सारी चीजें ठीक ठाक थी, ऑर्डर में थी। क्या जवाब है। Then much of the time he specially loved mechanical toys. अधिकांश समय, अधिकतर समय वह जो मैकेनिकल टॉयज होते हैं उनमें अपना बिताता था। Looking at his newborn sister, अपनी नई अभी अभी पैदा हुई सिस्टर की ओर देखते हुए। Maja, he is said to have said, ऐसा कहा जाता है कि वह कहता था, fine but where are her wheels, परंतु उसके पहिए कहाँ थे। यानी कि वो जो उसकी बहन है वो उसके लिए एक मैकेनिकल टॉयज है, वो उसके साथ खेलता था और ऐसा कहा जाता है कि वो कहता था कि अच्छा है खिलौना, पर इसके पहिए कहाँ है, चलता कैसे है। A headmaster once told his father that what Einstein chose as a profession wouldn't matter because he will never make a success at anything. देखिए क्या टिप्पणी है। एक हेडमास्टर ने एक बार कहा कि आइंस्टीन कोई सा भी सब्जेक्ट चुने इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि यह किसी भी मामले में सफलता प्राप्त नहीं करेगा।
Einstein began learning to play the violin at the age of six. छः साल की उम्र में वायलिन सीखना शुरू किया। Began learning to play, began past indefinite tense, सीखना लर्निंग, यह जिरंड है, नाउन का काम कर रहा है और नॉन फाइनाइट कहलाता है। Because his mother wanted him to, और क्यों सीखना शुरू किया? क्योंकि मदर चाहती थी। दोस्तों इस पे हमारा क्वेश्चन बनता है। He later became a gifted amateur violinist, और बाद में वो बन गया एक प्रतिभावान amateur violinist. Amateur, amateur means जो शौकीन होता है, the one who loves to do something. Maintaining this skill throughout his life, और ये स्किल मेंटेन करते हुए, बनाए रखते हुए अपने पूरे जीवन में वो एक एमेच्योर वायलिनिस्ट बन गया। But Albert Einstein was not a bad pupil, वो एक बुरा शिष्य नहीं था। प्यूपिल मीन्स शिष्य। He went to high school in Munich, Munich जगह का नाम है, वहाँ वो हाई स्कूल में गया। Where Einstein's family had moved when he was 15 months old, जहाँ आइंस्टीन की फैमिली मूव कर गई थी म्यूनिक में जब वो 15 साल का था। And scored good marks in almost every subject, और लगभग हर सब्जेक्ट में उसके अच्छे नंबर आए थे। Einstein hated the school's regimentation, school के रेजिमेंटेशन को आइंस्टीन नफरत करता था। Regimentation here refers to the meaning strict order and discipline, संगठन, संगठित जो वहाँ का स्ट्रिक्ट ऑर्डर था। रेजिमेंटेशन रेजिमेंट से बना है, जहाँ डिसिप्लिन होता है, स्ट्रिक्ट ऑर्डर होता है। आइंस्टीन उससे नफरत करता था। And often clashed with his teachers, और अक्सर टीचर्स के साथ उसकी क्लैशिंग होती थी, लड़ाई होती थी, मनमुटाव होता था। At the age of 15 Einstein felt so stifled that so stifled there that he left the school for good. S T I F L E D, stifled. Stifled means जैसे दम घुटता हो, गला रूंधा हुआ हो, द चॉक्ड पोजीशन. इतना इन्होंने दम घुटने वाला, गला रूंधने की कंडीशन महसूस की वहां पर म्यूनिक में कि उन्होंने स्कूल छोड़ दिया। द प्रीवियस ईयर, पिछले साल, Albert's parents had moved to Milan. पिछले साल अल्बर्ट के पहले, इसके एक साल पहले, इस घटना के एक साल पहले वो मिलान मूव कर चुके थे उसके parents. And left their son with relatives, और उसके पुत्रों को, अपने पुत्र को छोड़ दिया था उन्होंने रिश्तेदारों के साथ। आफ्टर प्रोलॉन्ग्ड डिस्कशन, एक लंबी बातचीत के बाद, उसके पश्चात, Einstein got his wish to continue his education in German speaking Switzerland. Einstein ने अपनी इच्छा जाहिर की कि वो अपनी शिक्षा प्राप्त करेगा जर्मन बोलने वाले स्विट्जरलैंड में। In a city which was more liberal than Munich, एक ऐसी सिटी स्विट्जरलैंड जहां थोड़ी ज़्यादा स्वतंत्रता थी म्यूनिक के मुकाबले। इस पे भी क्वेश्चन बनता है।
Einstein was highly gifted in mathematics and interested in physics. Maths में बहुत ज़्यादा गिफ्टेड था और इंटरेस्टेड था फिजिक्स में। And after finishing school he decided to study at a university in Zurich. और स्कूलिंग के बाद उसने डिसाइड किया स्टडी करने का ज्यूरिख की एक यूनिवर्सिटी में। But science wasn't the only thing that appealed to the dashing young man. परंतु साइंस ही केवल एक वो चीज़ नहीं थी जो इस डैशिंग यंग मैन को आकर्षित करती थी, अपील करती थी। Dashing means the bright one, the intelligent one, एक होनहार व्यक्तित्व। विद द वॉलरस मॉस्टेश। और कैसा आदमी था ये डैशिंग यंग मैन? होनहार, ब्राइट, वॉलरस मॉस्टेश के साथ, जिसकी मूछें थी वॉलरस, एक एनिमल की तरह मूछें। Then here Einstein in 1900 at the age of 21, मूछें देखिए आप। And Einstein in 1955 as we remember him now, जैसा कि उसे हम आज याद करते हैं। He also felt a special interest in a fellow student. उन्होंने महसूस किया, यह भी महसूस किया एक विशेष प्रकार का इंटरेस्ट, विशेष रुचि एक साथी अपने विद्या अपने विद्यार्थी साथी फेलो स्टूडेंट में, मिलेवा मेरिक, और उसका नाम है Mileva Maric. Whom he found to be a clever creature, जिसको इन्होंने पाया एक चतुर प्राणी, clever creature. This young Serb had come to Switzerland. ये young Serb had come, past perfect tense, आ चुकी थी स्विट्जरलैंड। सर्ब क्या है दोस्तों? ये प्रॉपर नाउन है, एस कैपिटल है, जहाँ के रहने वाले हैं उस पे बना हुआ है। Because the university in Zurich was one of the few in Europe, क्योंकि ज्यूरिख की जो यूनिवर्सिटी थी वो यूरोप में कुछ एक चुनिंदा यूनिवर्सिटी में से थी, where women could get degrees, जहाँ औरतें डिग्रीज पा सकती थी। तो हमारा यह कैरेक्टर मिलेवा मेरिक फीमेल कैरेक्टर है। Einstein saw in her an ally against the Philistines. Einstein ने उसके अंदर देखा, क्या देखा? एन अलाई, एक फ्रेंड, एक फ्रेंड देखा आइंस्टीन ने उसके अंदर फिलिस्टीन्स के अगेंस्ट में। फिलिस्टीन्स जो गलत व्यक्ति हैं, रॉन्ग पीपल है, जो डिसअप्रूव्ड, डिसअप्रूवल वाले पीपल हैं, उनके अगेंस्ट में इन्होंने इसके अंदर एक फ्रेंड देखा। Those people in his family.
and at the university with whom he was constantly at odds. वो लोग जो उसकी फैमिली में थे और यूनिवर्सिटी में थे, जिनके साथ वह हमेशा, आइंस्टीन हमेशा ऑड कंडीशन में रहता था, थोड़ा विरोध में रहता था, वही कंडीशन इसके, इस लेडी के साथ भी थी, इस मिलेवा मेरिक के साथ भी थी। तो इसने इसके अंदर अपना एक फ्रेंड देखा। The couple fell in love, और ये दोनों प्यार में पड़ गए। Letters survive in which they put their affection into words. आज भी वह पत्र जिंदा हैं जिसमें उन लोगों ने अपने प्यार को शब्दों में रखा था। Mixing science with tenderness, science को सॉफ्टनेस के साथ, टेंडरनेस के साथ, विनम्रता के साथ मिक्स करते हुए, रोट आइंस्टीन, आइंस्टीन ने लिखा, how happy and proud I shall be when we both have brought our work on relativity to a victorious conclusion. कि कितना खुश और गर्वीला मैं महसूस करूंगा जब हम दोनों, हम दोनों we both have brought our work, हम अपना काम लेकर के आते हैं, प्रस्तुत करते हैं, on relativity to a victorious conclusion. Relativity पे इनका काम था, सापेक्षता पे काम था, क्योंकि लो चीज़ें जो होती है वो एक दूसरे के प्रोपोर्शनेट होती हैं, the things proportionate to each other, और इसी जिसके साथ थिंग्स, अ, प्रोपोर्शनेट होती है इसी को रिलेटिविटी का प्रिंसिपल कहते हैं। इस पर ये अपना कंक्लूसिव वर्क लेकर के आए थे, वो भी विक्टोरियस, विजेता वाला, तो ये बहुत खुश। In 1900 at the age of 21 Albert Einstein was a university graduate. 21 साल की उम्र में 1900 में अल्बर्ट आइंस्टीन यूनिवर्सिटी का एक ग्रेजुएट बन चुका था एंड अनएम्प्लॉयड, बेरोजगार था। He worked as a teaching assistant, teaching assistant के रूप में काम किया, gave private lessons and finally secured a job in 1902। और आखिरकार 1902 में एक जॉब इनको मिल गया as a technical expert in the patent office in Bern, Bern के पेटेंट ऑफिस में। While he was supposed to be assessing other people's inventions, जबकि उनसे यह उम्मीद की जाती थी, he was supposed, past indefinite का पैसिव वॉइस, उनसे यह उम्मीद की जाती थी to be assessing other people's invention, कि दूसरे लोगों के जो आविष्कार हैं उनको वो एसेस करें, उसका मूल्यांकन करें। Einstein was actually developing his own ideas in secret. जब ये उम्मीद की जाती थी तब उस समय आइंस्टीन अपने खुद के आइडिया डेवलप कर रहा था रहस्यमय तरीके से, in secret. He is said to have jokingly called his desk drawer at work the Bureau of Theoretical Physics. ऐसा कहा जाता है कि वह मजाकिया रूप में अपनी डेस्क ड्रॉवर को कहा करता था The bureau of theoretical physics, सैद्धांतिक भौतिक विज्ञान की अलमीरा, सैद्धांतिक भौतिक विज्ञान का कार्यालय, ब्यूरो यानी कि ऑफिस। तो दोस्तों उसे कहा जाता है मजाकिया रूप में, टू हैव जोकिंगली कॉल्ड, कि इसकी डेस्क को कहा जाता था भौतिक विज्ञान का सैद्धांतिक कार्यालय। One of the famous papers of 1905 was Einstein's special theory of relativity. 1905 का एक फेमस पेपर, प्रसिद्ध पेपर, उस आइंस्टीन की एक विशेष सैद्धांतिक थ्योरी थी रिलेटिविटी पे, सापेक्षता पे। According to which time and distance are not absolute. और उस थ्योरी, उस सिद्धांत के अनुसार टाइम और डिस्टेंस, समय और दूरी दोनों एब्सोल्यूट नहीं होती है, पूर्ण नहीं होती है, कंप्लीट नहीं होती है अपने आप में, not related to anything. Indeed, वास्तव में two perfectly accurate clocks will not continue to show the same time if they come together again after a journey. दो पूरी सही साठ घड़ियां एग्जैक्ट टाइम नहीं बताएगी यदि वे वापस एक साथ आती हैं एक यात्रा को करने के बाद। If one of them has been moving very fast relative to the other, यदि एक घड़ी तेजी से चल रही हो दूसरे के मुकाबले, तो दोनों का टाइम उस यात्रा के बाद जब एक साथ दोनों आएगी, दोनों का टाइम सेम रही, सेम नहीं रहेगा। From this followed the world's most famous formula which describes the relationship between mass and energy. और इसी के बाद संसार का सबसे महान फॉर्मूला बनता है जो डिस्क्राइब करता है रिलेशनशिप मास और एनर्जी के बीच में, द्रव्यमान और ऊर्जा के बीच में। मास किसी भी चीज का द्रव्यमान है। That is the equation E is equal to M C square. In this mathematical equation, E stands for energy, M for mass and C for the speed of the light in a vacuum about 3 lakh kilometer per second. E energy है, M मास है और C light की स्पीड है। लगभग 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड लाइट की होती है। When you sit with a nice girl for 2 hours, it seems like 2 minutes. जब आप किसी अच्छी लड़की के साथ बैठते हैं 2 घंटे तो आपको लगता है जैसे 2 मिनट हुए। And when you sit on a hot stove for 2 minutes, it seems like 2 hours. और जब आप किसी गर्म स्टोव पर 2 मिनट बैठते हैं तो लगता है जैसे 2 घंटे। That's a relativity. ये शानदार एग्जाम्पल आइंस्टीन ने दिया कि यही है रिलेटिविटी। दोस्तों, इसके बाद हम नेक्स्ट पार्ट पर आगे देखेंगे। This is for the first part and till then हम देखते हैं आगे आइंस्टीन ने ऐसा क्या किया है। Keep learning, keep moving and remember the theory of relativity for every sphere of life. Till then, goodbye, keep rocking, have a good day.